नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है SonuNigam और आप देखना शुरू कर चुके हैं सेंटर फॉर सोशल स्टडीज़ की वीडियो। ये तीसरा पार्ट होगा इस चैप्टर से। चैप्टर का नाम है जनसंख्या संगठन। मैंने आपको इसमें लिंग संगठन और आयु संरचना क्या होती है, इसके अलावा आयु और लिंग संरचना को हम किस तरह से समझते हैं, जो तीन पिरामिड थे वो पिछली वीडियो में मैंने आपको बता दिए हैं। आ, कुछ छोटे टॉपिक्स अब इसमें रह गए हैं, जैसे कि ग्रामीण और नगरीय संगठन क्या है। यानी कि ग्रामीण और नगरीय संगठन का मतलब ये होगा कि गांव और नगर में जो जनसंख्या रहती है हमें वो किस किस आधार पे हम उसे बांट सकते हैं। तो रोज़गार के आधार पे हम उसे बांट सकते हैं, क्या सामाजिक दशा है उनकी उस आधार पे, तो ये सब हम इसमें बात करेंगे। इसके अलावा साक्षरता दर क्या होती है और व्यवसायिक संरचना क्या है। तो ग्रामीण और नगरीय संगठन जो हमें बताता है वो गांव और शहर में हम जो जनसंख्या है किसी देश की वो गांव में कितनी है और नगर में कितनी, यानी कि निवास के आधार पर, निवास के आधार पे हम जनसंख्या का विभाजन करते हैं। जो गांव में जनसंख्या रहेगी वो ग्रामीण जनसंख्या और जो नगरों में रहेगी वह नगरीय जनसंख्या होगी। इसके अलावा भी आप देखेंगे कि गांव में भी हम जाएंगे जब तो उसमें फिर अलग-अलग भिन्न-भिन्न प्रकार के हम संगठन को ढूंढ लेते हैं, अलग-अलग विभाजन कर देते हैं। जैसे गांव में फिर हम स्त्री और पुरुष के आधार पर भी जनसंख्या को बांट सकते हैं, नगर में भी हम इसी तरह से बांट सकते हैं। तो अगर आप देखें, अगर आप सवाल करें कि इसकी ज़रूरत क्या है, तो हम कहेंगे कि भाई गांव और शहर में जीवन जीने के तरीके अलग-अलग होते हैं, रोजगार के साधन अलग-अलग होते हैं, लोग अलग-अलग काम करते हैं, सामाजिक दशा अलग-अलग होती है, यानी कि कुछ लोग गरीब हो सकते हैं, कुछ लोग के पास खेती हो सकती है, कुछ लोग मजदूर हो सकते हैं, कुछ लोग के पास ज़मीन बहुत सारा हो सकती है। तो सामाजिक सामाजिक दशा भी अलग-अलग होती है गांव और शहर में। आयु लिंग संगठन ये बहुत महत्वपूर्ण है। आयु लिंग संगठन गांव और शहरों में अलग-अलग है। इसी को लेकर इसी को लेकर जो आपका है ये वाला टॉपिक है, आयु लिंग संगठन गांव और नगरों में अलग-अलग है। अगर आप देखें तो अगर आप तुलना करें तो सभी देशों में, विभिन्न देशों में, एक मिनट रुकिए, तो विभिन्न देशों में ये आपको अलग-अलग मिलेगी। नगरीय और ग्रा, नगरीय ग्रामीण जो जन जो संगठन है, जो ग्रामीण नगरीय संगठन है, उसमें स्त्री पुरुषों की संख्या आपको अलग-अलग मिलेगी। अब जैसे विकसित देश या पश्चिमी देश कह लीजिए, जैसे कि कनाडा और फिनलैंड है, और अगर आप ले लीजिए नेपाल और जिंबाब्वे को, जो विकासशील देश हो सकते हैं या हमारे जैसे जो देश हैं, तो आप देखेंगे कि इन दोनों ही इन दोनों अलग-अलग प्रकार के देशों में जो वहाँ के लिंग अनुपात है उसमें अंतर नज़र आता है। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब ये है कि अगर आप कनाडा और फिनलैंड की तरफ देखेंगे, पश्चिमी देश या विकसित देश की तरफ आप देखेंगे, अमेरिका की तरफ आप देखेंगे, तो ग्रामीण इलाके में ग्रामीण इलाके में पुरुष की जनसंख्या अधिक है स्त्रियों से और शहरी इलाकों में स्त्रियों की जनसंख्या अधिक है पुरुषों से। यानी कि कनाडा, फिनलैंड या आप कहें विकसित देश या पश्चिमी देश या यूरोपीय देशों में, यूरोप जैसे देशों में गांव में पुरुष अधिक रहते हैं और शहरों में स्त्रियां अधिक रहती हैं। मगर नेपाल, जिंबाब्वे और भारत जैसे देशों में ये उल्टा है। गांव में स्त्रियां ज़्यादा रहती हैं, नेपाल और जिंबाब्वे जैसे देशों में पुरुषों के मुकाबले स्त्रियां ज़्यादा रहती हैं और शहरों में पुरुष अधिक रहते हैं। तो आप ये देखिए कि कितना अंतर है। अगर कनाडा और फिनलैंड जैसे देशों में अगर आप ग्रामीण इलाकों में जाएंगे तो वहाँ पे पुरुषों की जनसंख्या अधिक पड़ मिलेगी, लेकिन हमारे यहाँ पे और नेपाल जैसे देशों में स्त्रियों की जनसंख्या अधिक है। अगर आप शहरी क्षेत्र में जाएंगे कनाडा और फिनलैंड में, वहाँ स्त्रियों की संख्या अधिक मिलेगी आपको, लेकिन हमारे यहाँ पे या जिम्बाब्वे और नेपाल जैसे देशों में पुरुषों की संख्या अधिक मिलेगी। अब इसके कारण अलग अलग हो सकते हैं। क्या कारण है भाई? कनाडा, फिनलैंड ये सब विकसित देश हैं, यहाँ पे जो खेती होती है, क्योंकि गांव में क्या काम करते हैं लोग, खेती बाड़ी करते हैं, तो वहाँ के गांव में जो खेती बाड़ी होती है वो हमारे जैसी नहीं होती कि हल चला के खेती कर ली। वहाँ बड़े बड़े थ्रेसर, बड़े बड़े मशीनों का इस्तेमाल किया जाता है और उन मशीनों को चलाने के लिए पुरुषों की आवश्यकता होती है। इसीलिए ग्रामीण इलाकों में पुरुष वहाँ पर अधिक आपको मिलेंगे। कृषि में भारी मशीनों का प्रयोग होता है, इसीलिए पुरुषों की जनसंख्या आपको गांव में अधिक मिलेगी कनाडा, फिनलैंड और विकसित विकासशील देशों में। और स्त्रियों की संख्या वहाँ पे क्यों अधिक है शहरी क्षेत्र में? तो वहाँ पे इसलिए अधिक है, क्यों? क्योंकि वहाँ पे महिलाओं के विकास का स्तर ऊंचा है, वो पढ़ी लिखी है, उनको नौकरी मिल जाती है, उनको आ, सर्विस करने का मौका मिल जाता है और वहाँ के जो समाज है वो उनका विचार भी इसी प्रकार का है, इसीलिए वहाँ पे शहरी क्षेत्रों में महिलाओं की संख्या आपको अधिक मिलेगी। हमारे यहाँ पे या नेपाल और जिम्बाब्वे जैसे देशों में ठीक इसका उल्टा है। ग्रामीण क्षेत्रों में स्त्रियों की संख्या अधिक है, क्यों? क्योंकि पुरुष जो होते हैं वहाँ के वो रोजगार की तलाश में शहरों की तरफ निकल जाते हैं, इस वजह से शहरों में पुरुष की जनसंख्या संख्या अधिक हो जाती है और गांव में स्त्रियों की संख्या, क्योंकि वहाँ स्त्री रह जाती हैं गांव में और वो खेती बाड़ी अपना संभालती है, और पुरुष भी यही काम करते हैं, खेती के सीज़न में काम करते हैं और बाकी सीज़न में शहर की तरफ आ जाते हैं। तो वहाँ पे पुरुषों की संख्या कम हो जाती है और स्त्रियों की संख्या गाँव में ज़्यादा हो जाती है। लेकिन यहाँ उल्टा है, जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने मार्क किया हुआ है। और शहरों में पुरुषों की संख्या अधिक होती है नेपाल और जिम्बाब्वे जैसे देशों में। ये विकसित देश नहीं, विकासशील देश हैं हमारे जैसे देश। क्यों? क्योंकि जो गांव के पुरुष हैं वो शहर की तरफ अच्छे रोजगार की तलाश में आ जाते हैं और स्त्रियां इसलिए कम होती है क्योंकि शहर में सुरक्षा की बहुत कमी होती है, इसलिए यहाँ पे स्त्रियां ज़्यादा नहीं होती। ज़्यादा नहीं होने का मतलब यहाँ पे मैं लिंग अनुपात से बात कर रहा हूँ कि प्रति हज़ार पुरुष यहाँ पे अधिक मिलेंगे आपको और उसके मुकाबले स्त्रियाँ कम मिलेंगी। मैं मुकाबले की बात कर रहा हूँ, कुल आबादी की बात नहीं कर रहा।
ठीक, और दू, दूसरी बात यह कि यहाँ पे रहन सहन की उच्च लागत होती है, कमाना खाना बहुत मुश्किल होता है, तो इसीलिए यहाँ पे जो पुरुष होते हैं वो अकेले रहते हैं और जो भी बचा पाते हैं वो फिर गांव भेज देते हैं। तो पुरुष की संख्या शहरों में अधिक होती है नेपाल और जिंबाब्वे या हमारे भारत जैसे देशों में। तो ये पूरा का पूरा ग्रामीण नगरीय संगठन है जो आप देख रहे हैं कि पूरे दुनिया में ये आपको अलग अलग मिलेगा। लोग जो हैं अलग अलग प्रकार से इनका विभाजन मिलेगा आपको। सेकंड लास्ट जो इसका टॉपिक है वो है साक्षरता। अब देखेंगे जो पेज नंबर 20 पे दिया हुआ है, और मैं जब हमेशा आपसे कहता हूँ कि जब आप वीडियो देखें तो आप बुक लेकर बैठे और उसको टिक करते चले जाएं, मार्क करते चले जाएं। तो साक्षरता है आपका नेक्स्ट वाला पॉइंट। साक्षरता क्या होती है? साक्षरता का मतलब है पढ़ना, पढ़ा या लिखा होना। अगर आप साक्षर हैं तो इसका मतलब ये है कि आप पढ़े लिखे हैं, आप पढ़ना लिखना जानते हैं। एक होती है साक्षरता दर। साक्षरता दर, साक्षरता दर क्या कहती है? साक्षरता दर ये कहती है कि आपके देश में जो सात साल से ऊपर के लोग हैं, जो सात वर्ष से अधिक के जो लोग हैं, जो जनसंख्या है, उसमें से कितने ऐसे लोग हैं जो पढ़ना लिखना जानते हैं। साक्षरता दर क्या कहती है? साक्षरता दर से अभिप्राय जनसंख्या के उस प्रतिशत से है जो सात वर्ष से अधिक होने पर पढ़ना लिखना और सामान्य गणित की समझ रखती हो। यानी कि अगर आप सात वर्ष से अधिक हैं और आपको पढ़ना लिखना आता है और थोड़ा बहुत जोड़ घटा आता है, आप दुकान जाते हैं और आप दस रुपये का सामान खरीदते हैं और आपने बीस का नोट दिया तो आपको ये पता है कि भाई दस रुपये वापस लेने हैं। अगर आप इतना मैथ भी जानते हैं तो यानी कि आप साक्षर हैं। तो जिस देश में साक्षरता दर ज़्यादा होगी यानी कि वहाँ पे पढ़ने लिखने वाले लोग अधिक हैं। यहाँ पे मैं किसी डिग्री की बात नहीं कर रहा, साक्षरता दर में डिग्री नहीं देखी जाती, बस आपको पढ़ने लिखने की समझ है या नहीं, आप आम जीवन में अखबार पढ़ना जानते हैं या नहीं, इस तरह की समझ की बात कर रहा हूँ मैं। तो साक्षरता दर में केवल उसको समझते हैं। तो यदि साक्षरता दर बहुत ऊंची है, मान लीजिए आपके देश की साक्षरता दर जो है अभी 74% है 2011 के हिसाब से, तो अगर इसका मतलब क्या है कि सात साल से ऊपर जितने भी लोग हैं उसमें से 74% लोग ऐसे हैं जो पढ़ना लिखना जानते हैं। तो जिस देश का साक्षरता दर जितना ज़्यादा होगा, इसका मतलब क्या होगा, अगर साक्षरता दर अधिक हुई तो इसका मतलब क्या है कि वहाँ पे सामाजिक आर्थिक विकास भी अधिक होगा। क्यों? क्योंकि सामाजिक आर्थिक विकास का सूचक होता है। भाई जहाँ पे ज़्यादा, जहाँ की साक्षरता दर ज़्यादा होगी, इसका मतलब यहाँ वहाँ पढ़े लिखे लोग ज़्यादा हैं। तो उस स्तर में आप देखेंगे कि अगर पढ़े लिखे लोग हैं वहाँ पे तो उनका जीवन भी अच्छा होगा, उनके पास अच्छी नौकरी होगी, उनके पास रोज़गार अच्छा होगा, तो उनका जीवन यापन भी बेहतर होगा। प्लस अगर शिक्षित लोग हैं, समझदार लोग हैं, जागरूक लोग हैं, तो वहाँ पे महिलाओं की स्थिति भी अच्छी होगी। तो सामाजिक और आर्थिक विकास का ये एक सूचक है साक्षरता दर।
अब आपका बचता है व्यवसायिक संरचना। व्यवसायिक व्यवसायिक मतलब व्यवसायिक संरचना का मतलब ये होगा, एक मिनट इस वीडियो में थोड़ी प्रॉब्लम होगी, दरअसल लाइट बहुत बार बार जा रही है और ये फ्लैश जो है ठीक से काम कर नहीं रहा है। कोई बात नहीं, हम चालू करते हैं। तो व्यवसायिक संरचना में हम क्या पढ़ेंगे? व्यवसायिक का मतलब होता है कि आप काम किस तरह का कर रहे हैं। तो हमको ये पता है कि लोग जो है वो अलग अलग काम से, रोजगार से जुड़े होते हैं, लोग अलग अलग रोजगार से जुड़े होते हैं। तो जाहिर सी बात है जो जनसंख्या होगी, जो टोटल जनसंख्या होगी किसी देश की, उसमें अलग अलग प्रकार के लोग जो होंगे वो अलग अलग काम करेंगे। दस परसेंट लोग ऐसे होंगे जो नौकरी कर रहे होंगे, पचास परसेंट ऐसे लोग होते हैं जो खेती करते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो दर्जी का काम करते हैं, कुछ शेप बनाते हैं, बार्बर का काम करते हैं, नाई का काम करते हैं। तो सब काम, सब लोग जो है अपने अलग अलग रोजगार से जुड़े हुए हैं। कुछ लोग कृषि करते हैं यानी खेती बाड़ी करते हैं, कुछ लोग वानिकी करते हैं यानी कि वन से लकड़ी वगैरह काटते हैं, कुछ लोग मत्स्य करते हैं यानी कि मछली वगैरह पालते हैं, कुछ लोग खनन करते हैं यानी कि खान वान में काम करते हैं, खान खोदते हैं, जैसे कोयले की खान या लोहे लोहा इस्पात की खान। कुछ लोग विनिर्माण में लगे हुए हैं यानी कि विनिर्माण मतलब विनिर्माण मतलब ये होता है कि मान लीजिए आपने वन से कोई लकड़ी काटी, तो वन से लकड़ी काटने के बाद आप उसका क्या करेंगे, या तो आप उसे जला के खाना बना लीजिए चूल्हे पे, या आप उसे क्या कर सकते हैं, आप सोफ़ा, चेयर, मेज ये भी बना सकते हैं। तो ऐसी किसी रॉ मटेरियल का इस्तेमाल करें, लकड़ी जैसे लकड़ी जैसे किसी रॉ मटेरियल का इस्तेमाल करें, कच्चे माल का इस्तेमाल करके अगर आपने कुछ प्रोडक्ट बना दिया है तो वो विनिर्माण कहलाता है, मैन्युफैक्चरिंग कहलाता है। तो विनिर्माण कर, कुछ लोग मैन्युफैक्चरिंग में भी काम करते हैं, जैसे आप कह सकते हैं, क्या कहते हैं, आ, कोई शर्ट बनाने वाली कंपनी हो या कोई टीवी बनाने वाली कंपनी हो या कोई फ़ोन बनाने वाली कंपनी हो, वो क्या है, विनिर्माण है। या मान लीजिए रियल इस्टेट होता है, जो जो लोग घर वर घर वगैरह बनाते हैं वो विनिर्माण में आता है। कुछ लोग परिवहन का काम करते हैं, हाँ, ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट का काम करते हैं। कुछ लोग संचार यानी कम्युनिकेशन, पोस्टल सर्विस, डाक खाना, उस सब में काम करते हैं। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अनुसंधान कर रहे होते हैं यानी कि रिसर्च वगैरह में लगे रहते हैं। तो ये लोगों के अलग अलग काम हैं। तो इसमें आप ये देखिए कि जो लोग कृषि करते हैं, वन की करते हैं, मत्स्य करते हैं और खनन करते हैं, वो प्राथमिक क्षेत्र में आते हैं या प्राथमिक क्रियाएं कर रहे हैं। अब प्राथमिक क्रियाएं इन्हें क्यों कहा गया है? क्यों? क्योंकि भाई ये प्रकृति से जुड़े हुए हैं। किस चीज़ से जुड़ी हुई है? ये प्रकृति से जुड़ी हुई है। प्राथमिक क्रियाएं इसे इसलिए कहते हैं क्योंकि ये प्रकृति से जुड़ी हुई है। जैसे कृषि, भाई कृषि किस पे आप करते हैं? भूमि पे करते हैं, प्रकृति। वन की जंगल प्रकृति। मत्स्य पालन, आप प्रकृति यानी पानी का उसमें जलाशयों का इस्तेमाल होगा और मछलियाँ आप पकड़ते हैं, वो प्रकृति की देन है। खनन, जो आप पूरा का पूरा पृथ्वी को खोद कर उसमें से कोयला निकालते हैं, पेट्रोल निकालते हैं, अलग अलग प्रकार के खनिज निकालते हैं, तो ये सब प्रकृति से प्राप्त होता है, इसीलिए हम इसे कहते हैं प्राथमिक क्रियाएं। विनिर्माण को हम द्वितीयक क्रियाओं में शामिल करते हैं। विनिर्माण को हम कहते हैं द्वितीयक क्रियाएं। तो क्रिया अलग अलग कामों को अलग अलग क्रियाओं में बांटा हुआ है, प्राथमिक क्रियाएं, द्वितीयक क्रियाएं, तृतीयक क्रियाएं और चतुर्थक क्रियाएं। तो विनिर्माण द्वितीयक क्रियाओं का अंदर आता है, यानी कि ये जो लोग घर बनाते हैं या ये लोग जो जैसे टेलर है, टेलर की कोई कम, जो मान लीजिए कोई कपड़ा बनाने वाली कोई कंपनी है तो वो विनिर्माण में आएगी, है ना, वो इंडस्ट्री में आएगी, वो उद्योग होता है, उद्योग जो किसी चीज़ का निर्माण करते हैं, किसी कच्चे माल का इस्तेमाल करके एक नया फिनिश गुड बनाते हैं, एक नई तैयार वस्तु बनाते हैं। जैसे कि ये प्लास्टिक का इस्तेमाल करके, निब का इस्तेमाल करके, इंक का इस्तेमाल करके एक पेन बना दिया, तो वो क्या होगा, वो विनिर्माण कर रहा है, विनिर्माण कर रहा है, वो उद्योग में काम कर रहा है, तो वो द्वितीयक क्रियाएं हैं। तीसरा आ जाता है, अब मान लीजिए इस पेन को पहुंचाने के लिए या उस शर्ट, बनी हुई शर्ट को पहचानने के लिए, पहुंचाने के लिए जो विनिर्माण हुई है, उसके लिए आपको परिवहन की ज़रूरत पड़ेगी, उसके लिए आपको संचार की, संचार सेवाओं की ज़रूरत पड़ेगी। तो वो लोग जो परिवहन वाला काम करते हैं या संचार क्षेत्र में काम करते हैं, उनको हम तृतीय क्रिया कहते हैं। परिवहन और संचार जो है वो तृतीय क्रिया में आता है। और इस, इसके अलावा बचता है अनुसंधान। अनुसंधान मतलब रिसर्च वगैरह, जैसे कि डॉक्टर वगैरह लोग रिसर्च करते हैं, पीएचडी स्कॉलर जो होते हैं वो रिसर्च करते हैं, किसी भी चीज़ पे रिसर्च कर सकते हैं, दवाइयों पे रिसर्च हो सकती है, खेती बाड़ी पे रिसर्च हो सकती है। जो लोग रिसर्च करते हैं उनके कामों को हम चतुर्थक क्रियाओं में रखते हैं। ऐसा एक और होता है, पंचम क्रियाएं भी होती है, व्हाइट कॉलर जैसे हम कहते हैं, जैसे आपके नेता वगैरह जो लोग होते हैं जो पॉलिसी बनाते हैं, वो पंचम क्रियाएं होती हैं। खैर उसे छोड़िए। तो अब आप देखेंगे कि जो ज़्यादातर विकसित देश हैं, जो ज़्यादातर विकसित देश है जैसे अमेरिका, जैसे यूरोप के देश, वो या वहाँ पे ज़्यादातर जनसंख्या, अधिकतर जनसंख्या विकसित देशों में अधिकतर जनसंख्या, अधिकतर जनसंख्या जो है वो या तो द्वितीयक कार्य कर रही है या तो तृतीयक और चतुर्थक, इन तीन प्रकार के कार्य करती है। विकसित देशों में ज़्यादातर जनसंख्या इन तीन प्रकार के कार्य करती है, द्वितीयक, तृतीयक और चतुर्थक प्रकार के कार्य करती है, यानी विनिर्माण में लगी होती है, उद्योगों में काम कर रही होती है, या या जो है बैंक में काम कर रही होती है, जैसे संचार, परिवहन, तृतीयक क्रियाओं में बैंकिंग भी आता है, ठीक है, सेवा क्षेत्र होता है, ये सेवा कर रहे हो, जैसे स्विगी, जोमेटो जैसे जो ऐप में काम करते हैं, जो बड़ी बड़ी कंपनियों में काम करते हैं, वो परि सॉफ्टवेयर इंजीनियर, ये सब क्या होते हैं, तृतीयक क्रिया में आते हैं। तो आप देखेंगे कि विकसित देशों में अमेरिका, यूरोप, ब्रिटेन, इन सब इन सब जैसे देशों में ज़्यादातर अधिकतर जो जनसंख्या है वो इन कामों में लगी होती है। और पिछड़े देशों में या विकासशील देशों में, या यूँ कहो कि जो अर्थव्यवस्था अभी पिछड़ी हुई है, वहाँ पे ज़्यादातर लोग किस में काम करते हैं, प्राथमिक क्रिया यानी कि कृषि कर रहे होंगे, वन में काम कर रहे होंगे, मत्स्य पालन और खनन वगैरह। इन देशों में क्या होता है, इन देशों में प्राकृतिक, प्राकृतिक संसाधन का अधिक दोहन होता है। क्यों? क्योंकि ज़्यादातर जनसंख्या जो है वो प्रकृति से जुड़ी हुई काम कर रही होती है और प्राथमिक क्रियाएं काम कर रही होती हैं। तो ये आपका पूरा का पूरा चैप्टर है, इस पार्ट में ये ख़त्म हो जाता है। आ, कोई इससे जुड़ा हुआ कोई सवाल तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और जब हम व्यवसायिक संरचना की बात कर रहे होते हैं तो ये जो मैं आपको बता रहा हूँ कि लोग अलग-अलग काम कर रहे होते हैं, तो इसमें भी एक एज ग्रुप होता है कि इसमें हम पंद्रह से उनसठ साल वर्ष के लोगों को ही देखते हैं। जाहिर सी बात है चौदह साल से छोटे लोगों को नहीं दे सकते, वो बाल मजदूरी हो जाएगी, आपको ये अच्छे से पता है। तो ये पूरा का पूरा सिलेबस है। वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर भी करें। बाकी कोई सवाल तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। और आप लोग के जो नई डेट शीट आई है उसमें, जो जुलाई वाली डेट शीट है उसमें आपका geography का पेपर भी है, तो आप उम्मीद है आपको ये हेल्प भी करेगा। धन्यवाद।